हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है मारे यूटूब चैनल बीटॉपर मैं फ्रेंट जैसा कि आप सभी को पता है कि कुछ दिनों सो हम SSC CHSL का प्रिविएस इस पेपर सॉल्व कर रहे हैं दोस्तों और आज मैं फिर हाजीर हुए आपके सामने नव जनवई 2017 का मौनिंग से जनल अवेरेंस का क्वेश्चन पेपर लेकर दोस्तों वीडियो का अंत्रिक दिखते रिएगा वीडियो पसंद है तो प्ली वीडियो को लाइक वर से जरू किजिएगा कि डेली हम दो से तीन सिप्ट का पेपर सॉल्व करवाते हैं ऐसे ही 2017 के ब भी सिप्ट का पेपर अप्लोड हो तो नोटिफिकेशन आपके मुल जा तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नूबर 26 यहां पर है एक डीटाबेस से डाटा प्राप्त करने के लिए निमलिखित में से किस लेंग्वेज का उप्योग किया जाता है तो इसका सही उतर आपके सा अब कर देस द्वारा विसकार किया गया था इसका जो राइट एंसर होगा दोस्तों वह है आपका आप संट नंबर वन सही है यानि की फाइद और पिरोस्तिक पिरोस्त की इसको थोड़ा से जूम कर लेता हूं ताकि आपको अच्छे से दिखाई देक्वेशन ठीक है नंबर 28 का जो राइट एंसर है वह हो जाएगा आपका ऑप्सन नंबर 2 सही है यानि की रख्त का थक्का ना जमना यह हीमोफीलियर का लच्छन होता है अगला कोशन है क्वेशन नंबर 29 देखिए क्या कर आए क्वेशन नंबर 29 है पच्छियों द्वारा की जाने वाली प्र देखिया क्या रहा है मकड़ी मकड़ियां की प्रजाती के अंतर गताती है थर्टी का एंसर दें यह 2017 में सारे प्रसंद पूछे गया थे क्वेशन नंबर 30 का जो राइट एंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्सन नंबर 4 से हो जाएगा आर्थो पोड़ा प्रजाती के अंतरगत आती है मकड़िया अगला क्वेशन है क्वेशन नंबर 31 यहां पर देखिए क्या कह रहा है निमलिखित में से किसका घनत तो सरवाध में का अगला क्वेशन है समीन नंबर 30 जाएगा आपका ऑपसर नंबर 2 साई एलेक्टांस होते है अगला question है question number 33 देखिए question number 33 है नालंदा महा विहार साइट डाइस में है 33 का answer दें आप लोग तो question number 33 का जो सही हुतर है वो हो जाएगा आपका option number 3 सही है बिहार में स्थित है अगला question क्यों बढ़ते है question number 34 है है डेजर्ट फेस्टिवल डैस में ऐज़ित किया जाता है तो desert festival कहा जिद किया जाता है बताना आपको 34 का answer है question number 34 का जो राइट एंशर है वो हो जाएगा यहां पर आपका option number 2 से हो जाएगा जैसल मेर में आज़ित कि आता है डजर्ट festival अकला question है question तो वर्थ 2015 में देश में ब्याज की मामूली दर शे प्रसती और तब मुद्रा स्वीती की दर 1.5 परसंट थी तो वर्थ 2015 में ब्याज की असली दर क्या थी तो इसका जो सही उतर है दोस्तु वह जाएगा हाँ पर आपका ऑप्सन नमबर 4.50 परसंट या 4.50 परसंट अगला क्वेशन है क्वेशन नमबर 36 देखिए वे वस्तु में जिनकी कीमत बढ़ने पर खपत बढ़ जाती है डायस कहते हैं उनको 36 का एंसर दें आप लो नमबर 36 का राइट एंसर यहां पर आपका ऑप्सन नमबर 4 से हो जाएगा गिफिन वस्तु में कहते हैं उसको ठीके वे वस्तु में जिनकी कीमत बढ़ने पर खपत बढ़ जाती है अगला क्वेशन है क्वेशन नमबर 37 क्या करा यहां पर देखे, इकोलोजी सब्द की रचना किस ने की थी, यहाँ पर चार ओप्सन दियागा है, इसका जो राइट एंसर है, पर हो जाएगा, आपका ओप्सन नमबर बन सही हो जाएगा, आर्न्स्ट है किलेने, अगला क्वेशन है, क्वेशन नमबर तर्टी एट, देखे, क्वेशन यहां पर question 38 का सही उत्तर जो होए वह जाएगा अगला question 39 देखे 39 क्या कहा रहा है यहां पर देखे पाबोल पाबोलो पिकाशो डैस से था ठीक है पिकाशो ठीक है पिकाशो एक पेंटर थे बहुत थी प्रसिद्ध तो कहां के थे आपको पताएं का पूरा नाम लिखा है question 39 का जो राइट एंसर है वह जाएगा तो 40 नंबर का एंसर दिए आप लो अगर पता है आपको question 40 का जो राइट एंसर है दोस्तो वह है आपका option नंबर 2 सही है भूद महाबोरा अगला question है question 41 क्या करा है सबसे गर्म गरह का नाम बताईए 41 का सही उत्तर क्या है इसी question है इसका सही उत्तर जो है वह हो जाएगा आपका option 2 सही हो जाएगा सुक्र ठीक है तो यहां पर अभी बहुत से लोग लगा जाते हैं बुद्ध क्योंकि बुद्ध जो है वह सूर से सबसे निकट है लेकिन बुद्ध गरम नहीं है बुद्ध के बाद जो सुक्र है व आपको पता जाएगा नाथू राम गोट से अप्शन वर यहां पर सही है अगला क्वेशन है क्वेशन नमबर 43 क्या गरा है महराजा रंजीत सिंग के राज की राज़्धानी क्या थी बताएं आप लोग क्वेशन नमबर 43 का जो सही उत्तर है वह जाएगा आपका उप्शन वर 4 से लाहोर थी उनकी राज़्धानी महराना रंजीत परताप सिंग की अगला क्वेशन है क्वेशन नमबर 44 देए क्वेशन नमबर 44 है डैस मिस डैस सरफसेस्ट अभनेता के लिए वर्स 2016 का आसकर वि उनार्डो के प्रियोंं में को ठीक है ठिके क्वेशन मैं देखे क्वेशन मम 45 है सापैशता का सिध्धांत कि किस गोज कि optics की फी आपको 55 का नहीं सही उत्तर देना है कि कुष्चन नमबर 45 का जो सही उत्र दोस्तों वो हो जाएगा आपका आप्सन नमबर 2 से अलबर्ट आइंस्टीन ने सभी का सही उत्र होगा साफिश्टा के सिध्धान की कोज अलबर्ट आइंस्टीन ने की थी अगला क्वेशन है क्वेशन नमबर 46 के करा हैं महाशागर की गहराई को मापनी के लिए किस उपकरण का उप्योग किया जाता है बहुत अच्छा प्रसन है उपकरण से प्रसना एंस्ट्रूमेंट से क्वेशन नमबर 46 का उत्तर जिखे क्या है इसका राइट एंसर फैदो मीटर फैदो मीटर ठीक है सम्मुंद्र के गहराई को मापने वाला यंत्र को कहते हैं अगला क्वेशन है क्वेशन नमबर 47 क्या है सभा के विचार विमर्स के लिए मालक दरसन के लिए उद्देश संकल्पन संकल्प अंडोलन का प्रारम डैस में हुआ डैस ने किया था डैस दौरा किया गया था तो इसका जो राइट एंसर है वह आठ चे चार दो चार ऑप्सन है तो फॉट्टी एट जो सही उत्तर है वह जाएगा यहाँ पर आपका उप्सन नमबर शिक्स यानि ऑप्सन नमबर टू से हो जगा छे वर्सों का कारिकाल होता है राजसभा के सदस्यों का अगला क्वेशन है क्वेशन नमबर 49 देखिए फ साथ जुड़े हुए है तो खेल से भी प्रसुन आता है क्वेशन नमबर 49 का एंसर दें आप लोग फटा फटा फटू कि क्वेशन नमबर 49 का जो सही उतर है दोस्तों भू हो जाएगा आपका ऑप्सन वर्टू से यह तीर अंताजी से संब्दनित है लीबाराम लिमबाराम ठीक है अगला कोशन है लास्ट कोस्टन है सेट का देखिए फिप्टी नमर क्वेशन है ग्लिपसेस आफ रड वर्ड जिस्ट्री पुस्तक को किस नहीं लिखा या पर एक बुख से अफ आफ से प्रसना आता है दोस्तों अक्सर लिशन ने कई सारे सट अप्ल कर वा चुके ह है दोस्तों कई सेट में मैंने पढ़ा इसको ग्लिपसे साफ वर्ड हिस्ट्री पुस्तक के लेखा कौन है जवाहल लाल नहरुयां पर आपका ओप्सन नंबर फोर साइए तो इस तरह दोस्तों हमने एक सेट और सॉल कर लिए हैं जिसे 25 पुछा गया था हर सेट में 25 पुछे आते हैं 2017 का खतम होते हैं 2018 में इतने भी सिप्ट हुए थे सारे सिफ्ट करेंगे और अगर आप इस सब्सक्राइब करते हैं तो बहुत सारे सब्चा है ठीक है यह सारे सब्चेट की हम आपको प्रोड़ने प्रके कोशन प्रवाइड करेंगे दोस्तों इसका साथ तैयारी के दोस्तों सर्केट सब्सक्राइब करते रहे हैं और इसे लेबल की आगे भी जी के जी एस जो भी पढ़ना आपको इसरी लेबल के पढ़ा जा रहा है यह पर जिस लेबल का पढ़ा जा रहा है क्योंकि बार-बार रिपीट भी वहोते हैं प्रसंद अगर आप इसको फॉलो क तो यहां से ही बहुत सारे questions फसने वाले हैं तो दोस्तों अगर यह session पसंद आता हो तो please support करें कि काफी दिन से में video डाला हूँ लेकिन कुछ खास response नहीं आ रहा है बहुत कम views जाते हैं लेकिन फिर भी में continue रखता हूँ तो please support करें video को like करें, share करें चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon करने, thank you for watching दोस्तों मिलते हैं next video में